आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Gmail पर OTP Nahi Aa Raha Hai तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं। आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आएगा ऐप्स, ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करके आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे और नीचे स्क्रॉल करके मिलेगा आपको जीमेल। जीमेल पर क्लिक करिए। इस पेज पर आप जीमेल पर क्लिक करके रखिए और ऐप इन्फो पर क्लिक करके यहाँ पर आप देख सकते हैं सेम पेज पर इस तरह से आ सकते हैं। अब आपको नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके करना है। क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए। क्लियर डेटा का अगर ऑप्शन यहाँ पर नहीं है तो स्टोरेज पर क्लिक करके आप क्लियर डेटा कर सकते हैं। और एक ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको मिलेगा रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर आपका मोबाइल डेटा और वाईफाई यहाँ पर सेलेक्ट नहीं है तो जितने ऑप्शन आपको मिलेंगे यहाँ पर मोबाइल डेटा या फिर वाईफाई ऑप्शन को सेलेक्ट करके ओके कर सकते हैं। अगर आपके ये सेलेक्ट नहीं होंगे तो जीमेल को इंटरनेट का एक्सेस नहीं मिलेगा, इस वजह से आपका ओटीपी भी रिसीव नहीं होगा। तो ये ज़रूर आपको चेक करना है। अब यहाँ पर आप अपने फ़ोन में फिर से जीमेल आपको ओपन करिए। उसके बाद गॉट इट पर क्लिक करके यहाँ पर अपना जो जीमेल अकाउंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं वो आपको शो हो जाएगा और टेक मी टू जीमेल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ओके करते हैं। उसके बाद ऊपर थ्री लाइन में क्लिक करके आप नीचे स्क्रॉल करके स्पैम में जाकर चेक कर सकते हैं। कोई कोई मेल यहाँ पर स्पैम में ऑटोमेटिकली चला जाता है तो यहाँ पर आकर भी आप चेक कर सकते हैं। और उसके बाद अपने फ़ोन में एक बार आपको एयरप्लेन मोड को ऑन करना है और उसके बाद एयरप्लेन मोड को या फिर फ्लाइट मोड को बंद कर दीजिए। और यहाँ पर अपने फ़ोन में चेक करना है आपको इंटरनेट कनेक्शन। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको इंटरनेट कनेक्शन चेक करना है, आपका मोबाइल डेटा चालू होना चाहिए। जिस सिम का आप नेट यूज़ करते हैं उस पर क्लिक करके preferred network type prefer LTE select करिए और यहाँ पर नेटवर्क कनेक्शन को चेक करने के बाद आप बैक आ सकते हैं और अपने फ़ोन को आप उसके बाद बंद करके चालू कर लीजिए, यानी कि रीस्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद आपके जीमेल पर ओटीपी आ जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।